दोस्तों मुबाइल गेमिंग में आजकल आदे से ज़्यादा गेम्स तो ऑनलाइन है और हम सभी को ऑनलाइन गेम्स खेलना तो पसंद होता ही है मगर कभी कभी हमारे स्मार्टफोन पर इंटरनेट कनेक्शन ना होने के कारण हम कोई भी गेम्स को अपने मुबाइल डिवैस प गेम्स को खेलने के लिए आपको किसी भी त्रह के इंटरनेट कनेक्शन की जुरत नहीं पढ़ने वाली है साथ इन सारे गेम्स में आपको काफी हाई क्वालिटी के ग्राफिक के साथ साथ मज़ेदार गेम्स भी देखने को मिलेगा तो दोस्तों इनही मज़ेदार Gems की वीड़ benio को स्टार्ट करते हो देखते हैं आपको नमेर से खौist ऑफ लाइन गेम पसंब आता है हुं आए उस तो गज़ा वीड़ की स्टार्टिंग करते हैं् जॉब्स लाइफ game से दोस्तो जोबलेस लाइफ गेम में काफी ज्यादा महेदार ओफलाइन ओपन वर्ल गेम है जिसका साइज आपको केवल 150 MB तक देखने को मिलने वाला है और 150 MB में आपको इस गेम की ओपन वर्ल सीडी के अंदर बहुत सारे मिसल्स कम्प्रीट करने को तो मिली जाएंगे जिसमें आपके करेक्टर के पा कोई भी नौकरी ना होनी की वए से आपको इस गेम के ओपन वर्ल मैप में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मिसल्स कम्प्रीट करने को मिल जाते हैं जिसमें आपको डिलिवरी करने से लेकर कारों को चुराने जैसे मिसल्स को कम्प्रीट करके इस game के अंदर रुप्या कमाना पड़ेगा और कमाएगे रुप्यों से ही आप इस game में दियेगी अलग-लग तरह की चीजों को purchase भी कर सकोगे जिसमें आप food item से लेकर अलग-लग तरह की कारों को purchase करके इस game में अपने character को survive रख सकते हो तो दोस्तो overall path crew तो jobless life game में काफी ज़्यादा मयदार open world surviving game है और इस game के अंदर आपको इसकी open world city में कैसे ना कैसे survive करना पड़ेगा तो guys अगर आपको भी jobless life game में काफी ज़्यादा मयदार game लगा तो आप इस game को play store पर जाकर आसानी से अपने mobile device पर डाउनलोड करके enjoy कर सकते हो guys वीडियो को आगे बढ़ाते हो नमबर 2 पर है ninja assassin stealth game दोस्तो ninja assassin एक काफी ज़्यादा मयदार open world RPG game है और इस game के अंदर आपका character ninja का होगा और आपको ninja का role play करके इस game में अलग-लग तरह के अपने targets को eliminate करना पड़ता है और अपने दुस्पन को मारने के लिए इस game में आपको stealth mode का इस्तेमाल करने को मिल जाएगा जिसमें आप stealth mode का इस्तेमाल करके आसानी से अपने enemies को मारके इस game के level को complete कर पाते हो इसके अलावा आपका character ninja का होने की वएसे इसमें आपको बहुत सारे अलग-लग तरह के gadget इस्तेमाल करने को मिलेंगे जिनका इस्तेमाल करके आप और भी easily अपने target को eliminate कर पाते हो तो दोस्तों overall बात करो तो ninja assassin game में काफी ज़दा high quality का RPG गेम होने वाला है जिसका साइज के वल 200MB तक होने की वएसे आप प्लेश्टोर पर जाकर आसानी से इस गेम को डाउनलोड करके offline enjoy कर सकते हो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हो number 3 पर है witch cry horror house दोस्तों witch cry horror house एक काफी ज़्यादा दरावना horror game है जिसमें आपका character एक witch hunter का होगा और आपको इस game में अलगलग तरह के witch के अलावा भूस सारे monsters को भी hunt करना पड़ेगा और उन्हें hunt करने के लिए आपको इस game के अंदर अलगलग तरह के gadget का इस्तेमाल करने को भी मिल जाता है जिनका इस्तेमाल करके आप आसानी से witch को hunt कर पाते हो साथी साथ इसमें आपको weapons upgrade करने के अलावा भूस सारे cutscenes भी देखने को मिल जाते हैं जो इस game को काफी ज़्यादा महिदार horror game बना देंगे और witch hunt करने के अलावा इस game में आपको उनसे सवाय भी करना पड़ेगा जिससे एक game में काफी ज़्यादा महिदार horror game बन जाता है तो guys overall बास के तो witch cry गेम में काफी ज़्यादा महिदार horror game है जिसका size के बल 100 MB तक होनी की वेश से आप आसानी से इस game को प्लेश्टोप पर जाकर डाउनलूड करके offline enjoy कर सकते हो guys वीडियो में आगे बढ़ते हो नंबर 4 पर है train simulator pro 2023 दोस्तो train simulator pro एक काफी ज़्यादा महिदार और बिलकुली नया train simulator game होने वाला है जिसका size आपको 1.1 GB तक तो देखने को मिलता ही है और completely offline game होनी की वेश से आप बिना internet connection के भी इस game को enjoy कर सकते हो साथी बात करें इसके gameplay की तो इसमें आपको realistic controls button देखने को मिल जाते है जिनका इस्तिमाल करके आपको इस game में अलग-लग track की train को operate करना पड़ता है और train को operate करने के साथ साथ आपको एक location से दूसरे location तक train को पहुचाना पड़ेगा और train को अपने destination तक पहुचाने के लिए इस game में आपको काफी अलग-लग track के missions complete करने को भी मिल जाएंगे जिससे एक game एक बिल्कुली नया proper train simulator game बन जाता है और बात करें इस game के graphics की तो 1.1GB का size होने के बावजूद इसमें आपको काफी high quality के graphics तो देखने को मिलने ही वाले है तो दोस्तों अगर आपको भी अपने mobile device के उपर एक train simulator game खेलना पसंद है तो आप try कर सकते हो train simulator pro 2023 game को जिसे आप play store पर जाकर आसानी से अपने android device पर डाउनलोड करके enjoy कर सकते हो गैस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आज के आखरी offline game का नाम है ragfest mobile दोस्तो ragfest mobile एक काफी ज़्यादा महिदर realistic car driving game है जिसका size आपको 3.3 GB तक देखने को मिलेगा और 3.3 GB में आपको काफी high quality के graphic के साथ साथ मज़दा realistic gameplay experience देखने को मिलने वाला है जिसमें आपको अलगलग तरह की car चलाने के साथ साथ अपनी दुस्मन की car को तबा करना पड़ता है और enemies की car को destroy करने के लिए इस game में आपको एक दुस्री की car को टकराना पड़ता है और जो का लास तक सवाइब करती है वही इस game की winner होगी और तोर offline game होने के अलावा इस game में आपको online mode का भी option खेलने को मिल जाता है जिसमें आप अपने दोस्तों को invite करके एक team बना कर भी इस game को enjoy कर पाओगे इसके अलावा जैसे से आप इस game में level को complete करते जाओगे आप अलग-लग तरह की new vehicles को भी purchase कर सकते हो तो दोस्तो overall बात कूँ तो ragfest mobile game में काफी ज़्यदा मैदार game है जिसे आपको जरूर से अपने mobile device पर try करना चाहिए तो guys ये थी कुछ मेंदा top 5 best new offline games जिने आपको जरूर से अपने android device पर खेलना चाहिए दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो फटा फट वीडियो को like और चैनल को subscribe करके bell notification को on कर लिजे जिसे future में आनली वीडियो की notification सबसे पहले आपको मिल पाएगी और comment कर जरूर बताएगा कि आप उनमें से कौन सा offline game पसंद आया मिलते हैं नेक्स वीडियो पर बाए